Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए FOOD DEPARTMENT की तरफ से साल 2024 की नई भर्तियों को लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इस वीडियो में हम बात करेंगे FOOD DEPARTMENT यानी खाद्य विभाग की तरफ से आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के कंप्लीट नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। दोस्तों, इन भर्तियों को फेक या गलत समझने की गलती मत करिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हैं उसके बाद आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना आता नहीं या फिर आप डाउनलोड करना चाहते नहीं और कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, अपने मन में सोचेंगे कि ये वीडियो गलत है या फिर ये नोटिफिकेशन फर्जी है। तो आपको बता दें, प्रूफ के साथ में ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चल के नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे और आपको कंप्लीट डेट दिखाएंगे और बताएंगे कि नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि आपको वीडियोज़ के ऊपर यकीन रहे कि जो भी जानकारी दी जा रही है वो हमेशा सच होती है। अभी तक हमने कभी भी एक ऐसा वीडियो अपलोड नहीं किया जहां पे आपको नोटिफिकेशन ना मिले और बिना नोटिफिकेशन के हम वीडियो बनाते ही नहीं। आपको प्रूफ के लिए नोटिफिकेशन दिखाते हैं या फिर अपकमिंग वैकेंसी होती है तो आपको बता देते हैं कि इस डेट तक नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। बस थोड़ा ये सोचा करिए कि अगर हम जानकारी आपको दे रहे हैं, वेबसाइट पर लिख रहे हैं, तो हर काम फर्जी या गलत नहीं होता है। हर कोई इंसान फर्जी या गलत जानकारी देने वाला भी नहीं होता है। तो आपको जो भी जानकारी दी जा रही ऑथेंटिक है। आपको बताएंगे कौन सा डिपार्टमेंट है, किस पोस्ट पर कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी के ऊपर आपको इस बार इन खाद्य विभाग की भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। उसके लिए बस आपको इस वीडियो को आखिरी तक देखना होगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिएगा और आगे आने वाली वीडियोस की ऐसी ही अपडेट समय पर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करिएगा। दोस्तों, इन वैकेंसीज के नोटिफिकेशन हाल ही में जारी किए गए हैं, आज ही के दिन जारी किए गए हैं, लेकिन इनके लिए आवेदन आप अप्रैल के महीने में कर पाएंगे और इसकी आखिरी डेट 15 मई 2024 की है। एग्जैक्ट डेट आवेदन करने की क्या है वो नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, जो कि आपको आगे दिखाएंगे। 18 से 42 साल का कोई भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर पाएगा। इसके अलावा 400 यानी 400 से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी है। जूनियर एनालिस्ट की पोस्टें हैं। आपको आगे बताएंगे ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिल जाती है, जहां पे आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन भी कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल यानी महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, आपको आगे ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चलेंगे, बेसिक जानकारी शेयर करेंगे, देखते रहिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने का आइडिया हो जाए। और हर वीडियोस में हम ये सारी चीज़ें आपको नहीं बोल सकते कि हम जो जानकारी दे रहे हैं वो ऑथेंटिक है, फेक नहीं है। बस एक वीडियो को देखिए, उसके अंदर बताए गए प्रोसेस को फॉलो करिए, कैसे आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, और थोड़ा अपना दिमाग लगाएं और थोड़ी मेहनत करें। हम आपको जानकारी देते हैं समय पर, तो आपका फर्ज बनता है कि आप जो है तो जाएँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वेबसाइट पर विजिट करें, नोटिफिकेशन को डाउनलोड करें, रीड करें। उसके बाद आपको अगर लगता है कि आप एलिजिबल और इंटरेस्टेड हैं तो आवेदन करें। आइए देखते हैं नोटिफिकेशन को।
तो दोस्तों आपको आवेदन करने का लिंक हमेशा की तरह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा गूगल पे जाके Nokari Khabar डॉट कॉम टाइप करेंगे, आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं FOOD DEPARTMENT RECRUITMENT है 24 के लिए, जहाँ पे आपको जूनियर एनालिस्ट की पोस्टें मिलती हैं FOOD DEPARTMENT के अंदर। यूपी ट्रिपल एस सी डिपार्टमेंट है, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद आपके मन में कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा जारी हुए हर नोटिफिकेशन को ऑथेंटिक आपको मानना पड़ेगा। हमारे द्वारा नोटिफिकेशन बनाया नहीं गया कि आप लोग बोलें कि ये खुद से बनाया नोटिफिकेशन या फ्रॉड है। जूनियर एनालिस्ट की पोस्टें मिलती है जहाँ पे आपको 417 यानी कि 417 पदों पर यह जॉब ऑफर होती है। टेन ट्वेल्थ और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट आवेदन करेंगे। 18 से 42 साल आपकी नॉर्मल एज रखी गई है। सैलरी आपको रूल के अकॉर्डिंग मिलेगी और रिटन टेस्ट साथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होता है। आवेदन करने की डेट है 15 अप्रैल 2024 की और इसकी आखिरी डेट है 15 मई 2024 की, यानी कि आवेदन करने के लिए काफ़ी समय है आपके पास, आसानी से आवेदन कर सकते हैं। नोटिफिकेशन इसका जारी हो चुका है। 417 पोस्टें हैं। Ten twelfth graduate pass candidate आवेदन करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिल जाती है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। मेल और फीमेल दोनों के लिए ये अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप आवेदन करें और गवर्नमेंट जॉब का बेनिफिट लें। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो अलग-अलग क्वालिफिकेशन के बेसिस पे जॉब्स ऑफर करी गई हैं। क्लिक here पे क्लिक करके इनकी जानकारी और इनके लिए आवेदन भी कर सकते हैं। सिलेक्शन आपका 3 स्टेप पे होगा। पहला आपका रिटर्न होगा, दूसरा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और तीसरा और फाइनल मेडिकल एग्जाम। इसके बाद आपकी सैलरी यहाँ पे काफ़ी अच्छी मिलती है और सबसे अच्छा यहाँ पे आपका अप्लीकेशन फीस है। यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा आई हुई हर एक भर्ती के लिए आपको नाम मात्र का पच्चीस रुपये अप्लीकेशन फीस यहाँ पे पे करनी होती है। अलग-अलग कैटेगरी के लिए पच्चीस रुपये की अप्लीकेशन फीस है। ये नहीं कि जनरल है तो अधिक लगेगा और एस सी एस टी है तो कम लगेगा। आप जनरल हो, O B C, E W S, S C S T, P W D सभी के लिए एकमात्र चार्ज पच्चीस रुपये है। फिजिकल के बारे में आप जानकारी देख लीजिएगा, बाकी डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे आवेदन करते हुए वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे आते हैं तो कैसे आप आवेदन करेंगे उसकी जानकारी है। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है 21 फरवरी 2024 के दिन, जिसके लिए आवेदन 15 अप्रैल से 15 मई 2024 के बीच में चलने वाले हैं। नीचे आते हैं तो यहाँ पे मिलता है इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन, जहाँ पे आपको हर तरह के लिंक मिलेंगे। लेकिन रिक्वेस्ट यही रहेगी कि पहले व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें और हो सके तो व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन करें। अब हम सीधे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड नोटिफिकेशन के सामने क्लिक here की बटन है, एक बार इस पर क्लिक करेंगे और नोटिफिकेशन को पीडीएफ रीडर में ओपन कर लेंगे। देख सकते हैं यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा ये 4 परीक्षा 2024 और यहाँ पे कनिष्ठ विशेषज्ञ खाद्य विभाग के अंदर की वैकेंसी है। 21/2/2024 यानी कि 21 फरवरी के दिन का नोटिफिकेशन। ऑनलाइन आवेदन कब से होंगे? 15/4/2024 यानी कि 15 अप्रैल से और इसकी आखिरी डेट है 15/5/2024 यानी कि 15 मई की।
तो अभी हमने आपको नोटिफिकेशन दिखा दिया। अब हम सीधे बात करते हैं कि यहाँ पे कौन सी पोस्ट है, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी है, कैसे आवेदन करना है, कब तक आवेदन करना है और क्या सावधानी रखनी है, सारी चीज़ें इसमें बताई गई है। यहाँ से आपका नोटिफिकेशन स्टार्ट होता है। पहले आप एप्लीकेशन शुल्क देखिए। सभी कैटेगरी के कैंडिडेट को नाम मात्र का पच्चीस रुपये की एप्लीकेशन शुल्क पे करनी होगी। इसके बाद यहाँ से नीचे आ जाते हैं तो आपको और भी कई सारी जानकारी देखने को मिलेंगी, जिनके अंदर मेनली यहाँ पे आपका वैकेंसी है। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देख पाएंगे, खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन डिपार्टमेंट यानी कि FOOD DEPARTMENT की तरफ से कनिष्ठ विशेषज्ञ की पोस्टें हैं और नीचे कोष्टक में खाद्य भी लिखा हुआ है। इनकी सैलरी बहुत ही बढ़िया है, 9,300 से 34,800 लेवल, और आपका स्तर बढ़ेगा तो 35,400 से 1,12,400 रुपये की सैलरी आपको मिलेगी। 417 टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है। यहाँ से और नीचे आते हैं तो आरक्षण वाली सीटों के बारे में भी यहाँ पे जानकारी दी गई है। इसके बाद यहाँ से आपको इसको डाउनलोड करना होगा, सेम प्रोसेस है और इसमें दी गई सारी की सारी जानकारी को रीड करनी है। इसके बाद अगर आपको लगता है कि आप आवेदन करना चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, क्योंकि अभी बहुत समय है आवेदन करने के लिए। अभी सिर्फ नोटिफिकेशन दिया गया है कि जो भी अभ्यर्थी परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं वो तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत समय दे दिया गया है। अभी आपका नोटिफिकेशन आया है, आवेदन भी अभी शुरू नहीं हुए हैं। आवेदन होंगे मई के 15 तारीख तक। आपको उसके बाद 15 से 20 दिन या एक महीने के बाद एग्ज़ाम डेट भी देखने को मिलेगी। आपको पता होगा कि बीच में इलेक्शंस हैं, इस वजह से यहाँ पे डेट को जो है तो बढ़ा के रखा गया है ताकि इलेक्शन समाप्त होने के बाद आवेदन शुरू हो सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।